बना पाई या भुना पाई या आज हाथ से निकल गया?
मुझे लगता है कि ये आ, कोशिश भले ही उन्होंने की हो, लेकिन इस मामले में चूंकि आज ही कांग्रेस का जो ऐलान था, कांग्रेस की घोषणा थी कि वो दो सप्ताह तक के लिए अपनी सारी रैलियां, चुनावी रैलियां स्थगित कर रहे हैं और दो सप्ताह के बाद देखेंगे कि कोरोना में क्या स्थिति होती है, अगर गंभीर होगी तो उसके बाद भी निर्णय लेंगे। जाहिर सी बात है, जब कोई दल जो सबसे बड़ा प्रतिपक्षी दल है जब इस तरह का फैसला करता है तो कहीं ना कहीं मतदाताओं के सामने उसका नैतिक धरातल और अधिक ऊंचा हो जाता है, उसका जो नैतिक पक्ष है कहीं और अधिक वजनदार हो जाता है और जो लोगों के दिलो दिमाग पर सीधे तौर पर असर करता है कि भाई एक दल है जो हमको जबरदस्ती ले जा नहीं रहा है रैलियों में, एक दल है जो हमको पूरी सब्जियां नहीं बांट रहा है, जो कुछ रुपए नकद दिए जाते हैं वो नहीं दे रहा है, हम लोगों की जान की सुरक्षा कर रहा है। और आप देखिए कि ठीक है कि बंगाल का नतीजे में वही कांग्रेस को बहुत अच्छा नहीं मिला कुछ भी, लेकिन तीसरे चरण के बाद बंगाल में भी ममता बनर्जी और राहुल गांधी ने ही ये पहल की थी और अपनी रैलियां सुओ मोटो स्थगित की थी। तो जब ये घोषणा हो गई पंजाब में तो मुझे लगता है ये जो जवाबी कार्रवाई है उसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी उस नैतिक धरातल पर पिछड़ गई है।
जनता पार्टी नैतिक धरातल पर पिछड़ गई है, कह रहे हैं राजेश।